तवांग झड़प के बाद चीन लगातार भारत पर कोई ना कोई पासा फेंक रहा है। वो बात अलग है कि उसके देश में कोरोना की वजह से तबाही आ गई है, लेकिन वो अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा। कभी ड्रोन तैनात करता है तो कभी कुछ। लेकिन इस बीच भारत ने एक बड़ा फैसला लिया है, जिसकी वजह से चालबाज चीन और आतंकवादियों के आका पाकिस्तान की नींद उड़ जाएगी और उनके पैरों के नीचे से जमीन खिसक जाएगी। बता दें कि रक्षा मंत्रालय ने भारतीय सशस्त्र बलों के लिए लगभग एक सौ बीस pralay ballistic मिसाइलों की खरीद को मंजूरी दे दी है। इन मिसाइलों की तैनाती चीन और पाकिस्तान से लगी सीमाओं पर की जाएगी। जानकारी के लिए बता दें कि pralay ballistic मिसाइलें एक सौ पचास से पाँच सौ किलोमीटर तक के लक्ष्य को भेद सकती है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक रक्षा मंत्रालय की एक उच्च स्तरीय बैठक ने सशस्त्र बलों के लिए लगभग एक सौ बीस मिसाइलों के अधिग्रहण और सीमाओं पर उनकी तैनाती को मंजूरी दे दी है। इन बैलिस्टिक मिसाइलों के अधिग्रहण को देश के लिए एक बड़े विकास के रूप में देखा जा रहा है। Defence research and development organisation में विकसित मिसाइल को और विकसित किया जा रहा है और अगर सेना चाहे तो इसकी सीमा को काफी बढ़ाया जा सकता है। बता दें कि इस मिसाइल को सबसे पहले भारतीय वायुसेना में शामिल किया जाएगा, जिसके बाद भारतीय सेना में शामिल होने की संभावना है। इस प्रस्ताव को रक्षा मंत्रालय के स्तर पर मंजूरी दे दी गई है। रक्षा पर नजर रखने वालों का कहना है कि इस तरह की मिसाइल प्रणाली का इस्तेमाल लंबी दूरी की दुश्मन वायु रक्षा प्रणालियों पर और अन्य उच्च मूल्य वाले प्रतिष्ठानों और हथियारों को नष्ट करने के लिए किया जा सकता है। ये मिसाइल लंबी दूरी से दुश्मन के ठिकानों पर निशाना लगा सकती है। अब इस मिसाइल के बारे में देखकर चीन और पाकिस्तान के होश तोड़ेंगे ही, उसकी रातों की नींद हराम हो जाएगी। ये ऐसी मिसाइल है जिसे दुश्मन भारत पर गंदी नजर डालने से पहले सौ बार सोचेंगे।